सिंगरौली में दो घंटे पहले सिंगरौली जिला न्यायालय बैढ़न परिसर में शनिवार को एक ही परिवार के दो पक्षों में विवाद हो गया। लाठी डंडे और पत्थरों से हमला कर दिया। यह विवाद डिस्ट्रिक्ट जज की बेंच के गेट के सामने हुआ। इसमें एक पक्ष के एक महिला सहित तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की सूचना पर मौके पर पहुँची कोतवाली पुलिस ने दोनों पक्षों को अलग कर घायल को इलाज के लिए ट्रॉमा सेंटर भर्ती कराया। सभी की हालत फ़िलहाल स्थिर बनी हुई है। पुश्तैनी ज़मीन को लेकर चल रहा था विवाद। दरअसल सिंगरौली ज़िले के माड़ा थाना क्षेत्र पड़ी खूंटा टोला निवासी राजेंद्र बंसल और उनके परिजन जमीनी विवाद के केस को लेकर शनिवार दोपहर जिला न्यायालय पहुँचे। न्यायालय में दूसरा पक्ष रामविलास से पंकज रामाधीन में कहासुनी होते देखी गई और देखते ही देखते विवाद शुरू हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि मारपीट होने लगी। बताया जाता है दोनों पक्षों में आपस में रिश्तेदार हैं और पुश्तैनी ज़मीन को लेकर दोनों में विवाद चल रहा है। जमानत के लिए कोर्ट पहुँचा था राजेंद्र बंसल। बताया जा रहा है कि राजेंद्र बंसल से रामविलासे का जमीनी विवाद चल रहा है। राम ने थाने में मारपीट की शिकायत दर्ज करवाई थी। इस मामले में जमानत लेने के लिए राजेंद्र बंसल और उनके परिजन जिला न्यायालय पहुँचे थे। दूसरे पक्ष से भी रामविलासे सहित पंकज और अन्य लोग कोर्ट पहुँच गए। रामविलासे नहीं चाहता था कि राजेंद्र और उसके परिजन को जमानत मिले। इसी बात को लेकर न्यायालय परिसर में ही विवाद शुरू हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों के लोग एक दूसरे पर लाठी डंडे और पत्थरों से हमला करने लगे। घटना के एक पक्ष के तीन लोग, राजेंद्र बंसल उम्र उनतीस साल, बासमती बंसल उम्र छियालीस साल और राम ललन बसोर उम्र पैंतीस साल घायल हो गए। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि न्यायालय परिसर में जज के सामने ही हंगामा गाली गलौज चलता रहा। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने मौके पर पहुँची, लेकिन तब तक विवाद मारपीट में बदल गया था। पुलिस दोनों पक्षों को थाने ले आई। दोनों पक्षों के तहरीर पर मामला दर्ज किया गया है। कोतवाली टीआई अरुण पांडे ने बताया कि न्यायालय परिसर में जमानत न होने देने की बात को लेकर दोनों पक्षों में विवाद शुरू हुआ। इसके बाद दोनों पक्षों में डंडे और पत्थरों से वार होने लगा। दोनों पक्षों की शिकायत पर मामला दर्ज कर विवेचना की जा रही है। इस घटना में एक पक्ष के तीन लोग घायल हुए हैं।